हेलो फ्रेंज आज मैं आप लोग को दिखाऊंगी बेंगन भर्ता बेंगन भर्ता कैसे बनाया जाता है सबसे पहले तो बेंगन को आप कैसे चूज कर सकते हैं मार्केट से लाने से पहले आपको देखना है बेंगन कैसा है जब आप खरिदने जाते हैं तो इसको इस तरह से द भरता खाने के लिए एकदम सौफ्ट बेंगन चाहिए बेंगन के ऊपर थोड़ा सा सरसो का तेल देखे इसको चारो तरफ इसको कोट कर लेंगे ताकि बेंगन जब रोस्ट हो जाए तो इसको अच्छे से पील करने के लिए सुविदा हो मैंने इसमें चारो तरफ लगा दिया अभी एक फोक के सहारे इसको च्छेद कर लेंगे बिच बिच में इसको इस तरह से च्छेद कर लेंगे इस तरह से च्छेद कर लेने से क्या होगा अंदर पूरा बेंगन अच्छे से रोस्ट हो जाएगा कहीं पे भी खचा नहीं रहेगा तो ये हो चुका है अभी चलिए इसको रोस्ट करने के लिए बिठाते हैं मैंने यहाँ पर गैस के उपर एक इस तरह का नेट लगा दिया अब इसके उपर मैं बेंगन को चरा दूँगी इस तरह से आपको थोड़े देर बाद बाद इसको थोड़ा सा घुमाते रहना है दोस्तों जब अब बेंगन को रोस्ट करने जाते हैं तो गैस का फ्लेम को मीडियाम पे रखे यह ज़्यादा तेज पे रहेगा तो उपर से तो बेंगन जल जाएगा लेकिन आंधर से यह कच्छा रह जाएगा इसलिए मीडियाम आज पे इसको घुमाते हुए इस तरह से चारो तरफ रोस्ट करना है मीडियाम आज पे रहने से अंधर तक यह अच्छे से पक जाएगा एक तरफ से यह अच्छे से पक चुका है अब भी इसको मैं थोड़ा सा टर्ण कर दूँगी दूसरे तरफ बीच बीच में इस तरह से इसको घुमाते हुए रोस्ट करना है इसको रोस्ट होने देते हैं तब तक हम लोग भरता बनाने के लिए जो समागरी चाहिए उससे त इस ताइट पर्सन को हम हटा देंगे तो इस तरह से मैं अच्छे से चौप कर लिया देखिये नग फाइन चौप हो गया अब यहां पर मैं दो तिन हरे मीटज इसको भी अच्छे से चौप कर लेंगे इस तरह से चौ lon diya अब इसमें मुझे डालना है धनिया पत्ता वह भी मैं यहां पर चौप कर लूंगी सारे चीजों को अच्छे से चौप कर लिया अभी चलिए देखते हैं बेंगन रोस्ट हुआ की नहीं ये भी एकदम बन के तयार हो चुका है देखें पूरी चारे तरब से ये पक चुका है अच्छे से अभी इसको निकाल के थोड़े देर रख देंगे इसको ठंडा होने के लिए बहुत गरम है उसके बाद हम इसको पील करेंगे बेंगन ठंडा हो चुका है और इसमें से जितना जूस निकला है इसको हमको फेकना नहीं है इसके समेथी हम इसका भरता बनाएंगे तो चलिए इसको पील कर लेते हैं फटावर्ट इस तरह से बेंगन को पील कर लेना है देखिए अंदर से इतना अच्छे से यह पक चुका है और इससे थोड़ा सा रह भी जाता है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है और स्मोक की जो फ्लेवर है यह हम सपी को पसंद होता है तो थोड़ा बहुत अगर इसके साथ रह जाता है त इस तरह से आप इसको निकल ले देखिए अच्छे से निकल के आगया इसमें कुछ नहीं बच्चा है भर्ते को बनाने के लिए मैंने हाँ पर यूज करूँगी एक चमस नमक और सर्सो का तेल सर्सो का तेल ही इसमें यूज करना है मैं इसको फ्राई नहीं करूँगी अभी पेयाज, हरे मीच और धनिया पत्त सरी चीज़ों को डल दिया अभी हाथ के सहारे इस तरह से आप बहुत अच्छे से इसको mix कर ले ताकि हार एक चीज अच्छे से mix हो जाए नमक, तेल, आपका हरे मीच जो भी है बहुत अच्छे से इसको mix करना है हरे मीच आप अपनी हिसाब से यूज किजिएगा सरसो क्रतल थोड़ा सा ज्यादा चाहिए होता है इसमें आप अपने हिसाब से कितना बड़ा आपका बेंगन है कितना निकल रहा है वहां से उसकी हिसाब से आप अपना quantity set करें मैंने यहां पे एक medium प्याज डले हैं दो हरे मी जो तिखा था और थोड़ा सा धन्यापत्ता एक चमच नामक और सरसो का तेल चार चमच तो इतना सारा बेंगन का भरता मेरा यहां पे बन चुका है एक बंगन से